कि ते हुन गर्मियां आगी हैं बिड़ा तूटी वाला प्लेन कड़ा लेकर कड़ेदा पानी है उन तुसी सोच भी नी सकते तड़े जोड़ां दे विच्छो यूरी कैसे दूँ आएं वाश कर पंदा ते उक किकर तो लाहे हुए तुक्के उन्हानु छान दे विच्छ सकाल अब परेशन ते तक आप लेकर रहे हैं इस तरह सर्जन कोले जाएंगे उन्हाने करा पूर कोई हले निए यह तिन चीजा ने शनुक्त से एरे गेरे ने दिती हैं इस अनुको ने दिती है ने जिने श्रिश्टी रचिया आएं ब्रश लेलोगे तर तर दे मंजन करो गोड़ का लोगे ता उदे विचे शक्ति आउंदे है ता उद्वजे ने खाना खाता होया और प्रॉपर ता नुप पचेगा ते एसे क्रजिडे चीजा खानिया ने तरीके नरखाओ अपनी डाइट सेट करो मेथी कलांजी वी दाने मेथी दे दास दाने कलांजी दे और सभत दाने में जुआ जादे हूंगे अरं अब पानी कोली तक होगे हैS वेरे उटके उन्हों चभा चभा के खाणा और जड़ा पानी पहोगे रखे उन्हों सिप करर चरक के पीना तो के इसी प्जिडिया पर्दमि go nur Hai這種 साड़ी या मरचा तुसी देखूंगे तर्तिते जोनों कोई कीडा पानी नूँ खाल बेजा पील बेजा तच कर लोगे कीडा मर जांदा है आज गल करने जा रहे हैं जी जोडां दे दर्द दी कार परिवार विच बजोर्ग होंदे ने गोड़ियां दे दर्द नो लाके बड़े ही परिशान हो नुसके तो बहुत ही जानकारी तो आड़ना सांजी करन जा रहे हैं ते अज साड़े ना स्टूडियो विच मजूद ने जी वर्दान अयर्वेदिक ओर्गनाइजेशन दे मिस्टर सुभाश गोईल जी बहुत-बहुत स्वागत और जिनने भी साड़े दर्शक साड़े प नहीं जा पांदे जी गोड्यां दा बड़ा दर्द है जोड़ां वीच दर्द रहनदा है तो जी मौसम चेंज होंदा है प्रॉब्लम हो ज्यादा वदन ला जांदी है डॉक्टर केंदे ने जी ऑप्रेशन करा लो आर्वेद दे टांग देनाल की वें जोड़ां दे है दूसरा जिडा है दर्द है जड़े सी ज्यादा किसे दा आरे फेक्टर जिड़ा हो पॉजिटिव आ गया था मिंच गठी दा दर्द हो गया एक किसी दा यूरीक ऐसिड बद गया ओधे करन थोड़ा जा मसल स्टिफ हो गया दर्द हो लाग गया एक अपने खान पान दी अपने कार्दे विच एक तेहुन गर्मियां आगिया बिड़ा टूटी वाला प्लेन कड़ा लेके हो कड़ेदा पानी है उसी सोच भी नी सकते तो डे जोड़ां दे विच यूरीक ऐसिड दू आएं वाश कर दंदा जिबे तुसी ब्रश कर दें उस वेरे उठके मतलब कहन तुक्के आदा पाउडर पनालोंगे तुसी कोश भी नी लगना किसे गरीब नूँ देदो पन्यार भी सौर बे टांगी वाले नू तो नो किकर दे तुक्के लाके देदुआ ते ओंड़ा तो लाहे हो तुक्के उन्हान नू चान देविच श्कालो करेलिया के मंजे थले स चांच सुकन गे ना ता उधे तात निहीं काट दे और उधे विच और दे विच पंपलीट रहें और तो बोडी देविच बीरजनु एन्ना गाडा कर दे नहीं और जदो तड़ी बीरजनु थे निए नूँ पाज़निया ने कि यह बंदेर अलोब शक्ती के साच हो नी सकत जदो चाहे पैनाने चाहे प्राने तो उनना दे शरीड चाहे बीच दी मात्रा होंदी तो जदो सब्सक्तित रॉग है तो सड़े जोड़ा दी लूबरीकेशन है जिन्हों इसी ग्रीज कहने या तुसी घैन्यों ग्रीज मैं नहीं कहनें दा यह साइजनोवल फ्लिवूड ह और इन्हों ग्रीज कहें कि अपरेशन थेटर तक आप ही लेके गयां और जेड़े दूसरे डॉक्टर अपने हैं अपर आसा दे सर्जन उन्हां को ले जामांगे तो दिखो जे किसे पंदत को ले जाओंगे उन्हें करना भी फ्लाने रंग दाता घप आला है तेरे गोड़े जानगे ते जे किसे यह पाब जामांगे उन्हें करना लेवी तू पाँजे चौंकिया ला तेरे गोड़े जानगे ऐसे तरह शर्जन को ले जाएंगे उन्हां ने करना भी और कोई हल लेनी मेरे जाओंगे मैं कुघँगा भी या देसी दुआई आ आखा मतलब जिते भी देखना भी तो डिचेवेच की है。 मतलब मेरी है कोई हाधत है, मैं सब पहला कहना करेbersल्ट, फेर तुसी मेनु मिलो, मेनु मिलके तुसी देखयो की कहिंदी के DOम्हों कि फेरे हों imperfective work, करांफ Васका क किर्थ करों, बुझा कां नाम जपता हैं, Axe CAP 500 पाउडर बनालों सिर्फ पाउडर कुटके बनालों यह दा पाउडर पाणी देविचे को लगे रख दो सुवेरे दुपैरे शाम तिन बारी पीना एसे दा पाउडर है उन्हों सुवेरे यह लेके अईदा करके थोड़ा सेंदा नमक पालों ब्राश लेलोजी दे तुसी करो थोड़े मुँचा बदभूगा उंदी है एक अल पक्की है क्योंकि जदो जोड़ा दर्द हुंदा ना उदा मुख कारण बनादा पेट गैस ते कबज हो ता मुख कारण हुंदा है सुच्यों दमागते भोज पायों पता लगूबी सच्ची वेदे कार के हो रहा पंग पता केड़ी चीज पहिया ते एदे वास्ते एक ता अजबैन एक सौंफ ते एक जीरा तिन चीज जांदा तवे ते रोस्ट करके पाउडर बिणा अगे रखो जदो रूट्टी खान लगदें तुसी थोड़ी ची कौली चेह प्या होना चाहिए दा गोड़ पैला खालो र जड़ी चाहिए दो बद खाना खाया जाओगा क्योंके गोड़ जड़ा है वो जली ते अग दे विचे क्यों उदा कम करता हो जदो सादे अंदर जट्रगनी बढ़ दिया रोटी मंग दिया पो उख लग दिया अंदर पो चमक दिया तो एक अग बढ़ दिया अंदर गोड़ खालोंगे उदे विचे शक्तियां दिया उद्व जड़ा खाना खाता होया और प्रपर तनू पचेगा ते नाली जदो तुसी की करोगे अजवेंड सौंफ ते जीरे दा पाउडर उदा चमचा खाऊंगे उद्व बाद तुसी देखे ओ जड़े लोकी कहने ने ज जावल निखाने पिंडी निखानी जीमीगंद निखाने कटन निखाने बला कुछी चड़ निखिया निखाना ना मैं घड़े जड़े कोशना जो जी करता हो खाऊ लेकिन परहेजदे नाल ने जी ये लिगे जिए मांदी दाल खाली मनलो मिने जिक वरी तक की करलूगी और ती दाने अपने ओदे छोड़ें दे काले छोड़ें रात नू पानी चपे होंदें कंच दी का उली चुछ सवेरे उठके उन्हों चबा चबा के खाना और जिड़ा पानी पे रख्या उन्हों सिप करकर के पीना तुसी थोड़े दिन ना जो पुछ जोंगे यूरीक ऐसे पाते भी बड़ी करपा तो अड़े दे भी एक करपा बनी रहे और कोई भी क्रेलु नुसका तुसी जानना चाहूने ओंड़े लोपेथिक दमाईयां खान दे आंक यां कई बहुत तरांदे कई वरी साइड इफेक्ट्स फिनाल देखन देने पारें क्रेलू चीजां बिमारी तो निजात जरूर पास आदे सो इत्थे में गल जोड़ां दे दर्द दी गाल कार दिया लगदा है कि सिर्फ बज़ोर्गा ना जुड़ी समस्या पर आज टाइम विच देखिए यंग्स्टर रिच वी आरे फैक्टर वद्या कई अगर आपा फीमेल्स दी गाल कर अगर्णल पुतर जी बेटा जी बेटी जी बहुत गौर्णल सुननी है असी बर्गर खाईए असी पीजा खाईए असी कोल्ड रिंक पीए असी कोछ पीए वह तैनू की जल ठीक है तो अड़ी मैं तो डिनान साहमत हां क्योंकि ए जड़ी चीज जाने एभी असी खा सकते है क्योंकि होन तो डिजडी मशीन है वह एस्टेम पूरी स्ट्रॉंग है जदो तुसी पजापच बन जा दे होना साड़ी उमर चाहुना है तो मशीनाने कमजोर हो जाना क्योंकि असी फेर भी कितना किते असली देशी के उखादे होए तैसी कितना किते कार नहीं दुद पीता हो या असी हले थोड़े चल रहे है या चाहरी मशीन ठीक चल रहे है पड़े अचल कंगर के जो मर्जि काम क्ट्र m इताद एक चीज दाग और रखो एक गाज्जर रोज खानी हैं इक गाजर इक योडिर नहीं करनी करनी। अचब चब चब के खाना सेंग धनी को इुकशने क खानी उप Missus huat और कर नइकु नगा तो पि Mayo कि का ले नहीं किसे नहीं जाना तो तुमस discussion का के एक बासे हो करूं कर दी चात तो बार उन्हें रात नू सारी चो जाना थले तरती तुसी देखोंगे तरती ते जैनु कोई कीडा उस पानी नू खाल बेजा पील बेजा टच कर लबेजा कीडा मर जंदा है इंडी जै रहा दे विच ते ओ जडी मूली दी सारी पॉईजन निकल गी रात नू सव सब्सक्राइब तो बेस्ट फार्मूले ने अजमा के देखे हो तो नू पता लगो गोड़ जीरा अजबायान सौंफ दे कि निदे कि नू मूली दे किन्ने फाइदिया गाजर दे किन्ने फाइदिया तुसरी मेरे बच्चो और मेरे बुजरगों किसे बहुत वास्क्राइब तुस्य सारे वाश्थ थे पहुट फार्मूले ने और मैं अपने बुझरगान वास्फ संझ के सेवा दे रूप चेहन उसके दस कि और जिड़े यंग्स्टर ने उन्हान अपने बच्चे समझ के अनजान समझ के एक अलत दसंदी कोशिश कर दा कि अज़े समझ ना आई ता दस साल नू समझ जरूर आऊगी ज़े अज़े समझ लेन ता दस साल नू मेरा थैंक्यू कर दे फिर नंगे हो फिर कोई गोईल हो दा देतों गोड़े देतों या फिर कोई यंग है यह जहले हैं लागदा कि काटा पर आरे फेक्टर रिपोर्ट काफी जादा यह सोई क्रेलू नुसके ने ते तुसी आपनी जिंदगी नू खुशाल बना साकते हैं बहुत बहुत वदिये टांगना तुसी क्रेलू नूसके द द्रूस्त रखो जल्दी मिलांगे जी साश्रीकार